तो हेलो, नमस्ते और सभी को राम राम। तो कैसे हो दोस्तों? तो स्वागत है सभी का आपके अपने gardening info पर, और आशा करता हूँ आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक तो कर ही दिया होगा, और अगर नए आए हो तो देर किस बात की, तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिए लाइक। तो अगर गर्मियों का मौसम हो और चंपा का पौधा ना हो तो हमारा गार्डन कुछ सूना सूना नज़र आता है, क्योंकि चंपा का पौधा गर्मियों के दौरान खूब खिलता है और इन फूलों की धीमी धीमी खुशबू से सारा गार्डन खिल उठता है, क्योंकि पीली चंपा से ज़्यादा खुशबू इस लाल वाले चंपा की होती है। और आप जब कभी भी इन पौधों को अपने घर पर लगाएं तो कोशिश करें कि इन पौधों को बड़े से बड़ा गमला देना चाहिए, क्योंकि इस पौधे की ग्रोथ काफ़ी तेज भी होती है और पौधा काफ़ी ऊंचाई तक भी बढ़ता है। और साल दो साल में इस पौधे को रिपोर्ट भी करना पड़ता है, क्योंकि ये पौधा बहुत जल्दी रूट बाउंड हो जाता है। चंपा के पौधे की अच्छी ग्रोथ के लिए आप थोड़ा पानी देने का ध्यान रखें। पौधे को बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग करने से बचें, क्योंकि इससे पौधे पर जो भी नई कलियां आ रही होगी वो गिरने लगती है। और जब पौधे को पानी की ज़रूरत हो तभी उसे पानी दें। इससे पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होगी और पौधे पर फूल भी खिलेंगे। और गर्मियों के दिनों में आप चंपा के पौधे को लिक्विड फर्टिलाइज़र, कोई भी ऑर्गेनिक लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। हमने पिछली ही वीडियो में उस टॉपिक पर बात की है, आपको ऊपर आई बटन में उसका लिंक भी नज़र आ रहा होगा। उस वीडियो में हमने सभी टॉपिक को कवर किया है, जिसमें फर्टिलाइज़र कैसे बनाना है और उसे कैसे यूज़ करना है, सभी टॉपिक पर। तो इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल अगर आप अपने चंपा के पौधे पर करते हो तो पौधे पर नई कलियां भी आएंगी और ढेर सारे फूल भी खिलेंगे। और गर्मियों के दिनों में चंपा की देखभाल में एक बात का ध्यान हमेशा रखना चाहिए, जिसमें पौधे की जो पत्तियां होती है उसके नीचे की तरफ मिलीबग्स का हमला ज़्यादातर गर्मियों में दिखाई देता है। तो इसे आप अपने पौधों पर रेगुलरली चेक भी करते रहे, और अगर इंसेक्ट का हमला है तो आप किसी अच्छे इंसेक्टिसाइड का स्प्रे कर कर उसे ख़त्म कर सकते हैं। और कई बार तो ऐसा भी देखने को मिलता है कि पौधा बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहा होता है और अचानक से पौधा अपने सभी लीव्स को पीली करके गिरा देता है। ऐसा तभी होता है जब पौधे की मिट्टी में फंगस का हमला हो जाता है। और वैसे भी पौधा चंपा का हो या कोई और, गमले में लगाया है तो उसकी केयर तो करनी ही पड़ेगी, क्योंकि अगर पौधा ज़मीन में लगाया जाता है तो साल में एक बार उसे खाद दे दिया और जब पौधे को ज़रूरत हो तब उसे पानी दे दिया, हो गई पौधे की केयर।
तो इसीलिए अगर पौधा गमले में लगाया हो तो उसे पानी देने से लेकर अच्छी सनलाइट मिलने तक उसकी केयर हमें करनी होती है और तब जाके पौधा अपनी अच्छी ग्रोथ भी करता है और फूल भी देता है। तो आपने वीडियो को लाइक तो कर ही दिया होगा, तो चलते चलते अपने गार्डनर दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए वीडियो। तो चलो दोस्तों, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक देखते रहिए गार्डन।